Model Activity Task गणित नवम श्रेणी के भाग द्वितीय के प्रश्न पत्रों का हम लोग आज समाधान करेंगे। प्रश्न एक, सही विकल्पों को चुनकर सही चिन्ह लगाओ। तो देखिए लिखा हुआ है एक नंबर में x, y एवं z तीन वास्तविक संख्या है। यदि x y से छोटा एवं z zero से छोटा हो तो निम्न में से कौन सा विकल्प नहीं होगा। देखिए कौन सा विकल्प नहीं होगा। ये एक A number option x z से बड़ा y z, देखिए यहाँ पे दो नंबर होगा तो दो नंबर में टिक लगा दीजिए आप। तो क्वेश्चन नंबर दो, समीकरण थ्री एक्स माइनस वाई बराबर सात द्वारा व्यक्त सरल रेखा पर इनमें से कौन सा बिंदु स्थित नहीं है। कौन सा बिंदु स्थित नहीं है। देखिए ए नंबर दिया हुआ है, ये बी नंबर दिया हुआ है और सी नंबर दिया हुआ है, तो डी नंबर दिया हुआ है। इसमें से डी नंबर होगा तो डी नंबर में आप टिक कर दीजिए। उसके बाद दो, मिलान करो। देखिए मिलाने के लिए दिया हुआ है ए परिमेय संख्या और बी अपरिमेय संख्या। तो ये तीन, देखिए तीन विकल्प दिया गया, तीन विकल्प में से दो मिलाना है, दो विकल्प सही है। तो देखिए पहला परिमेय संख्या, तो परिमेय संख्या ससीम अथवा अस, असीम अपरिवर्तित दशमलव संख्या है। और देखिए अपरिमेय संख्या असीम अनावर्तित दशमलव संख्या है। तो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन, समा, आ, समाधान करो। देखिए कोई भी पद्धति से, इसमें देखिए कोई भी पद्धति से आप कर सकते हैं, विलोपन, तुलनात्मक, व्रज, कोई भी एक पद्धति से कर सकते हैं। तो देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है चार एक्स घटाओ तीन वाई बराबर सोलह, छह एक्स जोड़ पांच वाई बराबर बासठ, ये दिया हुआ है। तो इसका हम लोग विलोपन पद्धति द्वारा समाधान करेंगे। देखिए सर्वप्रथम हम हम लोग इस प्रकार लिख लेंगे चार एक्स माइनस तीन वाई बराबर सोलह, समीकरण एक, छह एक्स जोड़ पांच वाई बराबर बासठ। तो देखिए यहाँ पे एक नंबर समीकरण लिख दिया और दो नंबर, इसमें से एक को बराबर करना होता है तो हम लोग y के मान को बराबर करेंगे। यहाँ देखिए थ्री वाई दिया हुआ है और यहाँ पे फाइव वाई दिया हुआ है, तो थ्री वाई को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे और फाइव वाई को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो मल्टीप्लाई करते हैं सर्वप्रथम, तो इसको इससे गुना करेंगे तो बीस एक्स, और यहाँ पे देखिए फिर इससे इसको गुना करेंगे तो पंद्रह वाई और बराबर अस्सी हो जाएगा। ठीक उसी प्रकार इसको भी गुना करेंगे तो ये अठारह एक्स हो जाएगा और ये पंद्रह वाई बराबर एक सौ छियासी होगा, छियासी बोलते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे घटाते हैं, लेकिन हम लोग यहाँ पे पहले से ही यहाँ पे घटाव का और यहाँ पे जोड़ का है, तो ये ऐसे ही कट जा रहा है, इसलिए यहाँ पे लिख देंगे जोड़ने पर। जोड़ने पर देखिए ये तो कट गया, लेकिन ये दोनों को जोड़ने पर अड़तीस एक्स और ये दोनों जोड़िएगा तो दो सौ छियासठ होगा। तो देखिए x का मान निकालेंगे, x का मान निकालने के लिए दो सौ छियासठ और बटा अड़तीस, तो दो के पारा से काटेंगे तो देखिए यहाँ पे 19 और यहाँ पे 133 हो जाएगा। फिर देखिए 19 के पारा में 133 सात बार में कट जाएगा तो सात लिख देंगे, x का मान सात हो गया। अब देखिए क्या करेंगे हम लोग, x का मान समीकरण एक में रखने पर आप दो पे भी रख सकते हैं, दोनों का मान एक ही आने वाला है। तो देखिए एक पर रखते हैं तो यहाँ पे चार है, चार एक्स का मान सात आया है इसलिए सात से गुना कर दिए और माइनस थ्री तीन वाई बराबर सोलह, तो ये इससे गुना करेंगे तो अट्ठाईस हो गया और ये, ये पहले से दिया हुआ है माइनस तीन वाई बराबर सोलह। तो देखिए अट्ठाईस को उस तरफ ले जाएंगे तो आप लोग को पहले ही बता चुके हैं कि बराबर के दाएं से बाएं और बाएं से दाएं आने पर इसका साइन चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे प्लस था तो यहाँ पे माइनस हो गया। तो देखिए यहाँ पे माइनस तीन वाई बराबर सोलह माइनस अट्ठाईस, यहाँ देखिए माइनस यहाँ पे भी हो गया, माइनस तीन वाई बराबर इसमें से इसको माइनस कर दिए तो बारह बचा। तो देखिए ये माइनस बारह और ये minus three, minus minus cancel कर दिए, कैंसिल करने के पश्चात तीन का पारा में बारह चार बार में आता है तो y का मान चार आ गया, तो x बराबर सात y बराबर चार यह हो गया। प्रश्न चार, समानांतर ज्यामिति विधि द्वारा प्रमाणित करें कि दो कोमा जीरो और पाँच कोमा जीरो, छः कोमा दो एवं तीन कोमा दो स्थानांक वाले बिंदु को क्रम से मिलाने पर एक समानांतर चतुर्भुज प्राप्त होता है। तो यहाँ सर्वप्रथम हम लोग देखेंगे समानांतर चतुर्भुज किसे कहते हैं। देखिए समानांतर चतुर्भुज एक समान चतुर्भुज जिसकी सम्मुख भुजा समान व समानांतर हो तथा सम्मुख कोण समान हो किंतु कोई भी कोण 90 डिग्री का ना हो, समानांतर चतुर्भुज कहलाता है। तो इसी आधार पर हम इसका समाधान करेंगे। ए ए का मान दिया हुआ है दो कोमा जीरो, बी का मान दिया हुआ है और सी का मान छह कोमा दो और डी का मान तीन कोमा दो। तो सर्वप्रथम देखते हैं हम, देखिए ए बी बराबर डी सी और ए डी बराबर बी सी होगा, होने पर ही समानांतर चतुर्भुज होगा। तो सर्वप्रथम हम लोग ए और बी की लंबाई ज्ञात करेंगे। इसका सूत्र देखिए होता है root x one minus x two का होल स्क्वायर जोड़ y one minus y two का होल स्क्वायर इकाई। तो सर्वप्रथम देखिए x बराबर दो दिया हुआ है, एक्स वन बराबर दो, वाई वन बराबर जीरो, एक्स टू बराबर पाँच और वाई टू बराबर जीरो। तो रूट में लिखेंगे तो x का x का मान बैठा दिए ये और y का मान बैठा दिए। देखिए इसमें से दो घटाओ पाँच, तो दो घटाओ पाँच करेंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, तो यहाँ स्क्वायर है तो स्क्वायर लिख दिए और जीरो का प्लस और माइनस करने से जीरो ही होता है, तो इसका स्क्वायर करके उतना कोई लाभ नहीं है। तो ये कर देंगे माइनस, देखिए माइनस यहाँ पे यहाँ प्लस हो गया, तो देखिए माइनस को जब भी दो बार ये करते हैं तो वो प्लस में बदल जाता है, तो इसीलिए यहाँ पे नौ प्लस हो गया, नौ का वर्ग निकालेंगे तो वर्गमूल निकालेंगे तो तीन हो जाएगा, तीन तीन इकाई हो गया। ठीक इसी प्रकार डी और सी की लंबाई ज्ञात करेंगे। डी और सी का मान आप सूत्र ये वाला पहले लिख सकते हैं, ये लिख करके उसके बाद ऐसे ठीक मान बैठा दीजिए तो तीन घटाओ छः का होल स्क्वायर जोड़ दो घटाओ दो का होल स्क्वायर, तो ये तो दोनों जीरो हो गया और इसमें से माइनस का साइन बढ़ा है तो माइनस का दे देंगे और इसका भी तीन हमने नौ हो गया तो इसका भी जो होगा वो तीन इकाई निकल जाएगा। इसी प्रकार दूसरा भी हल करेंगे। देखिए एडी की लंबाई ठीक उसी प्रकार निकालेंगे तो यहाँ सूत्र हाँ मैंने लिख दिया, और लिखने के पश्चात मान बैठाया, मान बैठाने के पश्चात देखिए माइनस एक का स्क्वायर, देखिए एक का स्क्वायर हुआ वो तो प्लस में बदल गया, लेकिन वन है इसलिए वन लिखेंगे और यहाँ दो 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 ना चार हो जाएगा, तो यहाँ देखिए हो गया तो यहाँ चार हो जाएगा, यहाँ गलती हो गया था ये चार कर दिए और देखिए एक और चार को जोड़ देंगे तो ये पाँच, पाँच इकाई हो गया, रूट पाँच इकाई। तो ठीक इसी प्रकार देखिए यहाँ पे देखेंगे बी और सी की लंबाई, इस सूत्र लिख करके उसके बाद देखिए यहाँ लिख दिए वही मान उठा करके पाँच माइनस छः का होल स्क्वायर जोड़ जीरो माइनस दो का होल स्क्वायर, तो यहाँ करेंगे तो माइनस एक और ये दो हो गया, तो देखिए माइनस माइनस दो है तो चार हो जाएगा और ये एक पाँच। तो ठीक देखिए इसी प्रकार हम लोग एक चित्र बना लेंगे समानांतर चतुर्भुज ए बी सी डी। तो देखिए ए बी का लंबा इकाई तीन आया है और डी सी का तीन, ठीक उसी प्रकार ए डी का पाँच और ये बी सी का रूट में पाँच, ये दोनों तरफ रूट में आया है और ये दोनों, तो देखिए एक एक दूसरे का विपरीत का मान बराबर है तो ये समानांतर चतुर्भुज है। तो आप लोग इस प्रकार लिख सकते हैं कि ये समानांतर चतुर्भुज है। इस प्रकार प्रमाण हो गया।